तो भाई फाइनली एंड ऑफिशियली ये कंफर्म हो गया है कि salaar dunki के साथ क्लैश होने वाली है। It means it's going to be Prabhas versus king of Bollywood Shahrukh Khan. And हाँ, जो टाइटल और थंबनेल में बताया है उसी के ऊपर ही बात करने वाला हूँ कि सलार के मेकर्स ने इंटेंशनली Dunki के साथ क्लैश करवाई है। एंड हाँ, वीडियो को एंड तक देखना, वरना कोई आधा वीडियो देख के कमेंट मत करना कि सलार जीतेगा, नहीं तो Dunki के फैंस बोलेंगे ऐसा कैसे हो सकता है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना। तो जैसे कि सब लोग बोल रहे हैं कि प्रभास की सबसे बड़ी मिस्टेक है शाहरुख खान की मूवी के साथ क्लैश करवाना, and this time is not about S R K, it's about Rajkumar Hirani. तो पहले ये बात करते हैं कि hombale films का इंटेंशनली salaar dunki के साथ रिलीज कर रहे हैं। तो पहले सलार 28 सितंबर को आने वाली थी, लेकिन कुछ वीएफएक्स डिले होने के कारण मूवी को डिले कर दिया था एंड सब लोग प्रेडिक्ट कर रहे थे कि मूवी अगले साल आएगी। बट कुछ दिन पहले ऑफिशियली ये कंफर्म हो गया है कि salaar dunki के साथ क्लैश होने वाली है दिसंबर 22 को। एंड इसके बाद प्रभास के फैंस और शाहरुख खान के फैंस लड़ने लगे, उसको छोड़ो वो तो चलता ही रहेगा। अपन hombale films पे आते हैं तो प्रभास की फिल्म salaar dunki के साथ क्लैश होने वाली है। क्लैश करवाने का सबसे बड़ा मतलब है कि प्रभास की वैल्यू वापस लाना। अब कैसी वैल्यू? जैसे कि तुमको पता है कि बाहुबली 1 एंड 2 ब्लॉकबस्टर मूवी थी प्रभास की, लेकिन उसके बाद प्रभास ने बिग बजट मूवीज करने की कोशिश करी, जैसे कि साहो, राधेश्याम आदि पुरुष, ये सब की सब मूवी फ्लॉप हुई। एंड हाँ, लोग अब सलार प्रभास के लिए एक्साइटेड नहीं है, लोग एक्साइटेड है प्रशांत नील और केजीएफ यूनिवर्स के लिए। एंड हाँ, एक और बात यह है कि प्रभास की back to back flop movie होने के कारण कोई भी प्रोडक्शन हाउस उनकी मूवी खरी-, मूवी खरीदने में इंटरेस्ट नहीं थी। Not about south industry, it's about Bollywood industry like T Series, Dharma production. तो back to back movie flop होने के कारण एक टाइप से प्रभास की वैल्यू डाउन हो गई थी। तो इसलिए सोचा होगा कि अगर किसी बड़े एक्टर के साथ मूवी को क्लैश करवाते, भले ही वो मूवी रिकॉर्ड ना तोड़ पाए, लेकिन अगर कलेक्शन उसके आसपास भी हुआ वो भी बड़ी बात होगी। अब तुम लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतने यकीन से कैसे कह सकता हूँ कि सलार इंटेंशनली Dunki के साथ क्लैश हुई है, तो रुको मैं पूरे फैक्ट के साथ बताता हूँ। तो 28 सितंबर को रिलीज होने वाली थी, लेकिन डिले होने के कारण 22 सितंबर हो गया। बट बीच में भी बहुत सारे दिन थे जहाँ पर सलार रिलीज कर सकते थे, जैसे अक्टूबर ले लो। अक्टूबर में सिर्फ दो मूवी रिलीज होने वाली है, लियो एंड गणपत, जहाँ पर लियो की हाइप है लेकिन गणपत की नहीं है। तो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आराम से रिलीज कर सकते थे विदाउट क्लैश। Then आता है नवंबर, जहां पर 10 को टाइगर 3 रिलीज होने वाली है, लेकिन नवंबर के एंड में रिलीज कर सकते थे। Then आता है दिसंबर, जहां पर 1 दिसंबर को एनिमल रिलीज होगी एंड 22 को Dunki. एंड इन दोनों डेट के बीच सलार को आराम से रिलीज किया जा सकता था, बट सलार के मेकर्स को Dunki के साथ ही क्लैश करवाना सही लगा। एंड हाँ, इस पर भी थोड़ा लोग हेट कर रहे हैं कि अब south film makers Bollywood movies के साथ क्लैश कर रहे हैं। जैसे तुमको पता होगा कि पुष्पा 2 का टीजर, लेकिन अब कुछ महीनों पहले पता चल गया था कि अब पुष्पा 2 की फाइनल रिलीज डेट 15 अगस्त 2024 को है। एंड पुष्पा 2 से पहले सबको ये पता था कि सिंघम अगेन 15 अगस्त को रिलीज होगी 2024 में, बट पुष्पा 2 को वही डेट मिली रिलीज करने के लिए। I don't know why, एंड अब सलार Dunki के साथ। अब देखो सलार और Dunki एक साथ एक ही दिन पर रिलीज होगी, लेकिन अब यहाँ पर स्क्रीन पर भी मेजर इम्पैक्ट पड़ेगा। दो बड़े सुपरस्टार आएंगे तो स्क्रीन तो डिवाइड होगी, सलार को भी ज्यादा स्क्रीन चाहिए और Dunki को भी ज्यादा स्क्रीन चाहिए। एंड Dunki को वाईआरएफ डिस्ट्रीब्यूट करने वाली है all over the world and YRF वाले फिल्म डिस्ट्रीब्यूट में बहुत आगे, they know the best cinema location to distribute the film. And overseas में भी, जैसे कि वाईआरएफ ने पठान और जवान को डिस्ट्रीब्यूट किया ऑल ओवर द वर्ल्ड। अब जैसे जो सिंगल स्क्रीन है तो भाई वो लोग ऑफकोर्स Dunki ही लगाएंगे। एंड जैसे अब पीवीआर, सिनेपोलिस, आइनॉक्स हो गया तो दोनों मूवी लगेंगे, बट शो ज्यादा नहीं होंगे जितने पठान और जवान के थे। सलार को भी शो ज्यादा नहीं होंगे जितने भाई केजीएफ को मिले थे हर हाफ एन आवर में एक शो। तो इधर स्क्रीन भी दोनों में डिवाइड होगी एंड शोज भी दोनों के हमको थोड़े कम देखने को मिलेंगे। एंड हाँ, ये मत सोचना कि मैं सलार को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ या फिर Dunki को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं दोनों मूवी को सपोर्ट कर रहा हूँ। एंड इनफैक्ट ये दोनों मूवी के जो जॉनर है वो बहुत अलग होने वाले हैं। सलार एक एक्शन वॉयलेंस टाइप होने वाली है एंड एक Dunki एक सॉफ्ट कॉमेडी टाइप होने वाली है विद ग्रेट मैसेज। तो मूवी कलेक्शन का फाइनल वर्डिक्ट ये निकलता है कि Dunki नॉर्थ में ज्यादा कलेक्शन करेगी एंड ओवरसीज में भी ज्यादा कलेक्शन करेगी। इन शॉर्ट Dunki का कलेक्शन वर्ल्ड वाइड ज्यादा होगा एंड सलार साउथ में ज्यादा कलेक्शन करेगी एंड नॉर्थ में थोड़ा बहुत एंड ओवरसीज में भी थोड़ा बहुत, बिकॉज ओवरसीज में Dunki ज्यादा स्क्रीन एक्वायर कर लेगी। मतलब अगर मैं समरी में बताऊं, सलार का ऑल ओवर कलेक्शन बहुत अच्छा होगा बट Dunki का उससे ज्यादा होगा वर्ल्ड वाइड में। तो भाई ये था रीजन जो कि पर्सनली मुझे लगा कि, कि क्यों सलार Dunki के साथ क्लैश हो रही है। बाकी आपको क्या लगता है मुझे कमेंट करके बताना एंड आप कौन सी मूवी पहले देखना चाहोगे, सलार या फिर Dunki, ये भी मुझे कमेंट करके बताना। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मिलते हैं अगली वीडियो में।